तो हे गाइस, Ayushman Biswari और यार इस वीडियो में हम कंटिन्यू रखेंगे अपना chapter ray optics. Ray optics के बेसिकली यार अपन DERIVATION डिस्कस कर रहे थे, तो ये बेसिकली दूसरी वीडियो है। तो तुम लोगों ने अगर पहली वीडियो जाके नहीं देखी तो पहले उसको जाके देखो, ताकि तुम लोग को एक लिंक समझ में आता है और कोई भी इंपॉर्टेंट चीज तुम लोग की छूटे ना। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर तुम लोग इस चैनल पर नए हो तो जरूर सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो जो भी अपन की 12th BOARDS की तैयारी कर रहे हैं, 10th में हो, 11th में हो, 12th में हो, कोई भी तुम लोग के छोटा भाई, बड़ी बहन जो भी हो, क्योंकि यार यहाँ से मैं तीनों के रिलेटेड ही कंटेंट डालता रहता हूँ, 10th, 11th, 12th। ठीक है, तो अब अपन शुरू करते हैं अपना वीडियो। अपन सबसे पहले अब यहाँ से यार इस वीडियो में शुरू करते हैं DERIVATION से TIR के लिए। TIR की कंडीशन तुम लोग को पता है यहाँ से, जब कोई भी रे यहाँ से पास डेंसर से मेरे पास रेयरर में जाती है, डेंसर से रेयरर में जाती है, तब मेरे पास TIR की कंडीशन होती है। TIR का कंडीशन मतलब क्या कि अपन का जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है वो मेरे पास 90 डिग्री बन जाए, ठीक है, तो अपन यहाँ से वो एंगल ऑफ इंसिडेंस निकालते हैं जिसपे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन मेरे पास 90 डिग्री बन जाए। ठीक है, अपन लेते हैं। देखो अपन स्नेल्स लॉ लगाते हैं, यहाँ से रे जा रही है बाहर, μ1 into sine आई, ठीक है, is equal to mu, mu बाहर क्योंकि हवा है, into sine r, sine r मेरे पास, बात समझ में आ गई। और अब अपन इस पे लगाते हैं TIR की कंडीशन। TIR क्या बोलते हैं कि मेरे पास यहाँ से जो आर होगा, आर मेरे पास 90 डिग्री होगा, सीधी सी बात है यार, आर 90 होना चाहिए, तो मेरे पास कितना हो गया साइन 91, तो mu into sine IC, IC मतलब क्रिटिकल एंगल, वो हो गया मेरे पास 1, तो IC मेरे पास यहाँ से जो क्रिटिकल एंगल होता है वो जाता है sine inverse 1 by mu. क्या तुम लोग को यहाँ तक बात समझ में आ गई? ठीक है, ये अपन का हो गया TIR का फॉर्मूला। अब अपन पढ़ते हैं यहाँ से रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेस। देखो अपन ने पहले mirror formula पढ़ा था, लेकिन अब यहाँ से अपन का जब कर्व्ड सरफेस के बारे में बात आ जाती है, मतलब अपन का कर्व्ड सरफेस जिसमें बस कोई ऐसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रहता है, तो उसमें अपन का क्या फॉर्मूला रहता है वो अपन देखते हैं। देखो मान लेते हैं यहाँ से कोई कर्व सरफेस है, यहाँ से ऐसी अपन ने अभी कॉन्केव इस तरफ मानी है, मतलब सॉरी कॉन्वेक्स इस तरफ में, ठीक है, अपन का ये है ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है यहाँ से at any distance of u, ठीक है, यहाँ से अपन इसकी परपेंडिकुलर डाल ली, यहाँ से रे गई, ये अपन की नॉर्मल है इस सरफेस पे, और नॉर्मल है तो मेरे पास सीधी सी बात है ये नॉर्मल से अपना एंगल जो होता है वो अपना एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है, कि ये वाली बात समझ में आ गई। वो रे मेरे पास यहाँ से ऐसे हुई, मतलब बेंड हुई और मेरे पास यहाँ पे जाके कुछ बनी, तो सीधी सी बात है अगर यहाँ पे बनी तो मेरे पास यहाँ से जो ये जो वी है, वी अपन का यहाँ से ये इमेज डिस्टेंस हो गया, बात समझ में आ गई, ये वी अपना इमेज डिस्टेंस हो गया। और नॉर्मल से ये वाला एंगल कितना हो गया, आर एंगल हो गया यहाँ से, ये वाली बात समझ में आ रही है, आर। इस एंगल को अपन कोई जनरल एंगल मान लेते हैं बीटा, इसको मान लेते हैं कोई एंगल अपन गामा, ठीक है, और इस एंगल को अपन मान लेते हैं अल्फा, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। अपन ने ले रखे हैं ऐसे दो मीडियम, μ1 और μ2। μ2 क्या है मेरे पास डेंसर, और μ1 क्या है मेरे पास रेयरर। तो सीधी सी बात है यहाँ से ये रेयरर से डेंसर टूवर्ड्स the normal, इसलिए यहाँ से ये जो आर एंगल है वो आई से छोटा है क्योंकि टूवर्ड्स the normal मेरे पास शिफ्ट हो रही है। क्या ये वाली बात समझ में आई? देखते हैं चलो आगे। अब सबसे पहले अपन का रिलेशन आता है alpha plus beta is equal to gamma. क्यों alpha plus beta is equal to gamma? ये आप लोग को ट्रायंगल की प्रॉपर्टी से पता है। तो सिमिलरली जो आर हो जाएगा, आर कितना, सॉरी ये अल्फा नहीं है यहाँ से, ये आर है अपना यहाँ से, है ना, यहाँ से ये आर है।
तो मेरे पास यहाँ से आर कितना हो जाएगा, गामा माइनस बीटा। ये वाली बात अपन को समझ में आ गई, ये वाला एंगल अपना आर है, ठीक है, आर अपना हो गया गामा माइनस बीटा, ठीक है। अल्फा प्लस आई मैंने लिख रखा है is alpha plus gamma is equal to I। देखो अल्फा प्लस गामा, ये वाला एंगल अपना गामा था, is equal to आई, ये वापस से मेरे पास पुरानी प्रॉपर्टी आ जाती है। ये वाली बात हम लोग को समझ में आ गई, ऐसे ही अपनी की पुरानी प्रॉपर्टी से क्या अपोजिट एंगल्स के यहाँ से जो होते हैं वो इसके बराबर होता है, तो अपन का बन जाता है ऐसे alpha plus gamma is equal to I। ये वाली बात तुम लोग को समझ में शायद आ ही चुकी होगी, ठीक है। अब देख, अब अपन लगाता है इस वाले सरफेस पे स्नेल्स लॉ। क्या बात आती है, mu one into sine i, mu one into sine i इस तरफ का is equal to mu two into sine r। बात समझ में आ गई। साइन आई और साइन are को मैं अप्रोक्सीमेट करके लिख सकता हूँ आई और आर, क्यों? क्योंकि सीधी सी बात है साइन आई को मैं, क्योंकि सीधी बात है ना एंगल छोटा है तो तुम लोग ने पढ़ा होगा कि अपन इसको अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं, तो mu one into I is equal to mu two into r। बात समझ में आ गई। अब जो मेरे पास आई है, आई किसके बराबर है, अल्फा प्लस गामा। क्या मैं दोनों तरफ टेन ले सकता हूँ, टेन अल्फा टेन गामा, और यहाँ से क्यों, क्या मैं यहाँ से इसको आई को टेन आई लिख सकता हूँ क्योंकि छोटा है। क्या मैं अल्फा और गामा को टेन अल्फा और टेन गामा लिख सकता हूँ, वही मैंने लिख दिया यहाँ से, बस मैंने आई को सब्सटीट्यूट कर दिया और मैंने यहाँ पे लिख दिया। Similarly mu two into r, r के यहाँ से जो एंगल निकला है यहाँ से, पर यहाँ से ये वाला जो अपना आर एंगल है छोटा सा, इसको मैंने सब्सटीट्यूट करके लिख दिया gamma minus beta, tan gamma minus tan beta, ठीक है। अब अपन इन लोग की वैल्यूज लिख देते हैं, टेन अल्फा क्या है, टेन गामा क्या है, टेन बीटा क्या है, ठीक है। टेन अल्फा, टेन अल्फा मेरे पास कितना होगा, हाइट मतलब ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। परपेंडिकुलर कितना हो गया ए एम, ए एम यहाँ से ये वाली अपॉन ओ एम, यहाँ से ये ओ एम हो जाएगा अपना ओ एम, ठीक है, O M upon O M plus gamma कितना हो गया, टेन गामा वही A M upon P F, A M upon sorry A M upon M इतना। ये वाली बात हम लोग को समझ में आ रही है अच्छे से कि अपना यहाँ से जो टेन गामा हो जाएगा वो अपन का इतना हो जाएगा। सिमिलरली वही टेन गामा की अपन की वैल्यू आ गई, और अब मेरे पास बचता है टेन बीटा। टेन बीटा कितना हो जाएगा, टेन बीटा हो जाएगा यहाँ से ये A M upon M I, बात समझ में आ रही है, एम आई सॉरी हाँ ये माइनस है यहाँ पे, और यहाँ से एम आई, यहाँ से इतनी की दूरी। अब देखो A M A M A M हर जगह से कट गया, बात समझ में आई। 1 upon O M, 1 upon M C, 1 upon M C minus 1 upon M I, ये तो नॉर्मल ही था। ओ एम को क्या मैं लिख सकता हूँ, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस लिखता हूँ। ओ एम को मैं क्या ऑब्जेक्ट डिस्टेंस लिख सकता हूँ, मैंने वही लिख दिया, 1 ओ एम को लिख दिया you. M C को क्या मैं आर लिख सकता हूँ, ये वाला पॉइंट को अगर मैं सी मानूं, क्या मैं इस एम सी को, मतलब यहाँ से ये पॉइंट सी है मेरे पास, इस पॉइंट सी को मैं आर लिख सकता हूँ, लिख दिया मैंने। एम सी वही आर, और यहाँ से एम आई को मैं यहाँ से वी लिख सकता हूँ, और यहाँ से we positive में आएगा, क्यों, क्योंकि वी इस साइड है ना यहाँ से अपन का, तो we negative नहीं, we positive में आएगा। अब अपन यहाँ से अपन साइन, और यू मेरे पास यहाँ से जो है वो नेगेटिव मतलब माइनस you में मैंने लिख रखा है, ठीक है। तो अपन ने वो इसको ब्रैकेट्स को खोल दिया, थोड़ा इसको रीअरेंज करा, मतलब इसको मैंने यहाँ पे भेजा, इसको मैंने यहाँ पे भेजा, तो क्या बचा, mu two minus mu one by r is equal to mu two by v minus mu one by u।
ये अपन का सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, क्योंकि अपन को बताऊं इसी फॉर्मूले से अपन का डिराइव होता है lens maker formula. ये अपन को याद रखना है क्योंकि यार इसी फॉर्मूले से अपन का, मैं वही बार बार बोल रहा हूँ, lens maker formula डिराइव होता है, तो तुम लोग को यहाँ से ये वाला रिलेशन याद रखना है। ये वाली बात समझ में आई। अब अपन चलते हैं आगे। अब अपन चलते हैं थोड़े प्रिज्म के ऊपर। प्रिज्म के अंदर यहाँ से अपन के थोड़े केसेस आ जाते हैं, मतलब ज्यादा केसेस आ जाते हैं, तो अपन देखते हैं। देखो प्रिज्म में क्या बात आती है, ये अपना प्रिज्म है, एंगल अपना यहाँ से ये ए है, ठीक है, यहाँ से अपन की रे गई, नॉर्मल है तो उससे अपन का एंगल बना है I, angle of incidence I। यहाँ से थोड़ा ठुका और यहाँ से बेंड हुआ, इस अपन को मान लेते हैं एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन R1। वापस से मेरे पास इससे मैं नॉर्मल बनाऊंगा, मतलब यहाँ से ये ऐसे इस तरफ जा रही है, ये नॉर्मल से वापस से ठुकेगी, क्या ये इस नॉर्मल से एंगल मेरे पास ये R2 हो जाएगा? ये वाली बात समझ में आई। और जो एंगल ऑफ यहाँ से इस तरफ से बाहर निकला है, क्या वो E हो जाएगा? देखो ये R2 कौन सा एंगल है, R2 basically है इस नॉर्मल से अंदर वाले का एंगल, और E क्या है मेरे पास, जो बाहर निकल रहा है, जो बाहर निकल रहा है मेरे पास। और यहाँ से अपना एंगल A तो बचते ही है, यहाँ से वही जो एंगल ऑफ प्रिज्म होता है। ये वाली बात समझ में आई, ठीक है। अब अपन देखते हैं ऐसे ट्रायंगल UQR। UQR कौन सा है, ये छोटा वाला, ये मैंने U लिख रखा है, UQR, ये छोटू सा UQR। यहाँ से क्या बात आ जाती है, delta is equal to delta अपन का यहाँ से ये आ जाता है। डेल्टा क्या है, ये रे ऐसे ऐसे जा रही है, आगे एक्सटेंड करूंगा, ये रे ऐसे ऐसे जा रही है, मैं आगे एक्सटेंड करूंगा। ये बेसिकली एंगल ऑफ डेविएशन होता है, ठीक है, एंगल ऑफ डेविएशन होता है। तो ये क्या बात आती है, एंगल UQR, मतलब देखो ये वाला जो एंगल होगा वो इस एंगल और इस एंगल के बराबर होगा, तो मैंने वही लिख रखा है angle UQR plus angle URQ, UQR plus angle URQ। Angle UQR क्या है, एंगल UQ, देखो अब यहाँ से ये दो अपन की लाइंस है, क्या ये पूरा ये छोटा वाला एंगल कितना होगा, पूरे वाले एंगल से जब मैं इसको उड़ा दूंगा तो क्या ये छोटा वाला एंगल मिल जाएगा? तो बस मैंने वही लिख दिया I minus R1, ये I है तो ये वाला भी I minus R1। Similarly यहाँ से ये वाला E था तो यहाँ से ये E minus R2। यार तुम लोग जब इसको कॉपी में लिखोगे ना तो तुम लोग को और अच्छे से समझ में आएगा, मतलब जब तुम अपने हाथ से इसको डायग्राम बनाओगे ना कॉपी में तो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ से वही आ गई I plus E minus R1 plus R2। अब अपन बनाते हैं ट्रायंगल, अब अपन बनाते हैं क्वाड्रिलेटरल QTAR। कौन सा, QTAR। यहाँ से ये जो क्वाड्रिलेटरल बनाया ना यहाँ से ये अपन का ये बनता है। देखो एंगल A कितना होता है, ये देखो तुम लोग ने एक कंसाइक्लिक प्रॉपर्टी पढ़ी होगी यहाँ से सर्कल्स में, जो अपन की क्लास 10th में आती है, कि एंगल जो अपोजिट के होते हैं अपन के कंसाइक्लिक ट्रायंगल के, कंसाइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के, दोनों एंगल का सम 180 होता है। तो angle A is equal to 180 minus angle T लिख सकता हूं मैं, angle A is equal to 180 minus angle T, ठीक है। का मतलब एंगल A क्योंकि अपन का angle A plus angle T 180 होता है, इसलिए यहाँ से अपन की ये वाली बात आ गई, ये वाली बात भी मुझे समझ में आ गई। अब अपन की बात आती है angle R1 plus R2 plus R plus angle T is equal to 180 का मतलब R1 plus R2 plus T, क्या ये मेरे पास 180 डिग्री होता है?
सीधी सी बात है, 180 डिग्री होता ही है, ठीक है। तो R1 plus R2 कितना बन गया, 180 माइनस टी, 180 माइनस टी। अब क्या मैं इस R1 plus R2 की वैल्यू, अब देखो 180 माइनस टी की वैल्यू क्या होती है, 180 माइनस टी की वैल्यू एंगल ए नहीं होती है। तो बस मेरे पास यहाँ से पहला रिलेशन आया R1 plus R2 is equal to angle A। ये तुम लोग को याद रखना है कि एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो दोनों सरफेस से होता है वो एंगल ऑफ प्रिज्म के बराबर होता है, ये इंपॉर्टेंट है। सिमिलरली R1 plus R2 की जो वैल्यू एंगल ए आई है, क्या मैं इसको यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दूं, यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर सकता हूँ। तो डेल्टा कितना आया, I plus E minus A, मतलब जो एंगल ऑफ डेविएशन होता है वो होता है I plus E minus A। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल आ रही है। अब इस A को मैं ले आता हूं इस तरफ, तो मेरे पास बन जाएगा delta plus A is equal to I plus E। ये वाली बात समझ में आ गई। अब अपन मान लेते हैं कि यार angle R1 is equal to angle R2। अभी अपन मान के देखते हैं, है ना, कि भैया क्या क्या होता है ऐसा, कि भैया angle R1 plus is equal to angle R2। जब ऐसा केस हो जाएगा तो मेरे पास angle I is equal to E बन जाएगा, क्योंकि सीधी सी बात है यार, तुम ज्योमेट्री से देख सकते हो कि मेरे पास ये बराबर ही होने वाला है, ठीक है। Angle I is equal to angle E हो जाएगा, ठीक है। अब अपन देखते हैं यार यहाँ से ये वाला relation A plus delta is equal to I plus E, A plus delta is equal to I plus I हो जाएगा। क्यों यार, यहाँ से ये जो कंडीशन अपन बना रहे हैं ना, ये अपन बना रहे हैं एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन की। एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन में यही होता है कि angle I is equal to angle E होता है और angle R1 is equal to angle R2 हो जाता है। ये तुम लोग को अपने एग्जाम में मेंशन करना है, मतलब ये तुम लोग को बेसिकली लिखना है कि यार ऐसा ऐसा होता है। क्या ये वाली बात समझ में आई अच्छे से? अच्छी बात है, समझ में आ गई। तो angle A plus delta is equal to अपना आ गया एंगल I plus आई। अब अपन आगे लिखते हैं, मैंने यहाँ पे लिख रखा था R1 plus R2 is equal to delta A, लेकिन R1 और R2 तो बराबर है, तो वही R plus R is equal to delta angle A, R अपना आ गया एंगल A by 2। ये वाली बात भी समझ में आ गई। अब तो मेरे पास यहाँ से I कितना बचा, I मेरे पास बचा A plus delta M by 2, यहाँ से इस तरफ से यहाँ से मेरे पास ये आ गया आर, I मेरे पास कितना आ गया A plus angle delta M by 2। अब देखो म्यू कितना होता है, म्यू होता है बेसिकली अपन का sine I by sine R, ये तुम लोग को पता ही होगा यहाँ से क्या म्यू होता है अपन का sine I by sine R। अब आई मैंने अभी हाल बताया कि A plus D M by 2 होता है, डी एम मतलब यहाँ से, मतलब A plus D M by 2 यहाँ से मैं बता चुका हूँ तुम लोग को, साइन आई। क्या ये वाली बात तुम लोग को समझ में आ रही है? और सिमिलरली साइन are, are कितना होता है यहाँ से पास, यहाँ से ए बाई 2। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ sine A by 2 upon sine A plus D M by 2। तो यहाँ से मेरे पास ये आ जाता है angle of minimum deviation. Angle of minimum deviation क्या मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ? ये वाली बात मैं बिल्कुल निकाल सकता हूँ यार। ये बेसिकली मैंने थोड़ा रेसिप्रोकल लिख दिया है ऐसे, हाँ मतलब sine I by sine R तो होता है mu 1 sine I is equal to mu 2 sine R, तो यहाँ से ये उल्टा आएगा, ये मैंने शायद गलत, हाँ ये मैंने गलत लिख दिया, ये अपन का रेसिप्रोकल में आएगा क्योंकि जो साइन आई है वो तो इस तरफ होता है और यहाँ से साइन are ये होता है। ये वाली बात समझ में आ गई, अपन को याद रखना, इसको तुम लोग को रेसिप्रोकल में लिखना है यहाँ से, ये मैंने शायद हल्की सी गलती कर दी लिखते हुए। क्या ये वाली बात तुम लोग को समझ में आ रही है? अब अपन के बेसिकली केवल दो ही derivations बचे हैं, कौन सा कौन सा, एक अपन का lens maker formula और एक अपन का माइक्रोस्कोप का फॉर्मूला, मतलब जो अपन माइक्रोस्कोप में डिराइव करते हैं। उन दोनों फॉर्मूले को अपन अगले वीडियो में कवर करेंगे और उसके साथ ही अपन के जितने भी फॉर्मूले इस चैप्टर में आते हैं वो अपन के सारे खत्म हो जाएंगे। तो अगर तुम लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर उसको लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को और अपने दोस्तों को बताना जो भी 12th boards के लिए पढ़ रहे हैं या फिर जो भी अपन की नीट की तैयारी कर रहे हैं, जेई की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि यार उन लोग के रिलेटेड भी मैं कंटेंट रेगुलरली डालता रहता हूँ। So that's all from this video, bye.